फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर उमा श्री। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। बृहस्पति और शनि ये दो ग्रह ऐसे हैं जो व्यक्ति को आध्यात्मिकता के क्षेत्र में लेकर आते हैं, धर्म के क्षेत्र में लेकर आते हैं। जब हम भक्ति की बात करते हैं तो भक्ति के प्राय दो रूप प्रमुख रूप से जाने गए हैं या समझे गए हैं, वो है निर्गुण भक्ति और सगुण भक्ति। सगुण भक्ति में ईश्वर का विधि विधान से पूजन किया जाता है और कुल मिला के ये बोल सकते हैं कि मूर्ति पूजा विधिवत तरीके से की जाती है और पर्टिकुलर उसके कुछ खास नियम कायदे होते हैं जिसके अनुसार इतनी बजे पूजा होगी, इतनी बजे, बजे भगवान को भोग लगाया जाएगा, इतनी बजे शयन कराया जाएगा। ये सारी पद्धतियां इसके अंतर्गत आती हैं जिसको कि हम सगुण भक्ति कहते हैं। निर्गुण भक्ति के अंतर्गत मूर्ति पूजा नहीं होती है और उसके अंतर्गत आत्मशुद्धि पर विशेष बल दिया जाता है और व्यक्ति के भीतर के विकारों को मिटाकर अपने भीतर ही परम तत्व को पाने का प्रयास किया जाता है। लेकिन ये साधना बहुत कठिन है और हर किसी के बस की बात नहीं है। जो सगुण पूजा है वो तो कोई भी कर सकता है, लेकिन निर्गुण पूजा बिरले ही कर पाते हैं और काफी मुश्किल होती है। तो शनि और गुरु ये दो ऐसे ग्रह हैं जो भक्ति भाव देते हैं, आध्यात्मिकता देते हैं। अब यहाँ जो गुरु हैं विशेष रूप से सगुण भक्ति का आग्रह करते हुए दिखते हैं और जो शनि है वो क्योंकि रहस्यवादी ग्रह है, आध्यात्मिक ग्रह है और ये निर्गुण भक्ति की ओर विशेष रूप से प्रेरित करते हैं। इसके अंतर्गत हम विभिन्न साधनाओं को ले सकते हैं, विभिन्न उपासना पद्धतियों को ले सकते हैं जिसके लिए बाहरी पदार्थों की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ भीतर झांक कर परमात्मा को पाने का प्रयास किया जाता है। मेडिटेशन, ध्यान, योग इसी के हिस्से कहे जा सकते हैं, रहस्य विद्याएं इसके हिस्से कहे जा सकते हैं। सगुण भक्ति भाव में विभिन्न प्रकार के भोजन बनाकर ईश्वर को भोग लगाना, छप्पन भोग की झांकी लगाना, पौष बड़े इत्यादि का महोत्सव मनाना, ये सारे हम एक गुरु से प्रभावित समझ सकते हैं विषय, क्योंकि इसके अंदर परमात्मा इंसान जैसे ही उठते और सोते हैं, जागते हैं, उनको गर्मी सर्दी लगती है। यही कारण है कि कई मंदिरों में भगवान के लिए कूलर की व्यवस्था की जाती है, एसी की व्यवस्था की जाती है, रजाई वगैरह रखी जाती है उनके लिए। और ऐसा अनुभव किया जाता है कि भगवान भी इस चीज को अनुभव करते हैं और उनको भी सर्दी गर्मी बरसात का प्रभाव पड़ता है। लेकिन जो निर्गुण साधना वाले हैं वो ये कहते हैं कि भगवान इन सबसे परे है, ना उसको कभी सर्दी लगती है ना भूख प्यास लगती है। वो इन सब चीजों से परे एक बहुत ही विलक्षण चीज है जिसको समझने का प्रयास करते हुए कई जिंदगियां निकल जाती है, तब भी व्यक्ति उसके था को नहीं पा सकते, उसे समझ नहीं सकते। तो शनि और गुरु जब कुंडली में बहुत प्रभावित होते हैं तो व्यक्ति किसी न किसी रूप में परमात्मा को पाने का प्रयास करता है, लेकिन तरीका दोनों का अलग अलग होता है। यदि किसी की कुंडली में गुरु बहुत प्रभावी होगा तो उसका तरीका वही होगा जो मैंने अभी आपको बताया, सगुण सगुण पंथ वाला। और जो व्यक्ति शनि प्रधान होगा उसका तरीका होगा निर्गुण भक्ति वाला।
लेकिन दोनों ही अपने आप में पूर्ण रूप से सक्षम है एक आध्यात्मिक ऊंचाइयों को प्राप्त करने में। लेकिन फिर भी यहाँ जो मैं अपने एक बात और आपसे कहना चाहूँगी, वो ये है कि प्राय बृहस्पति को बहुत अच्छा ग्रह बताया जाता है और बृहस्पति है भी शुभ ग्रह, लेकिन कई बार शुभ ग्रह भी बहुत पापी हो जाता है। जैसे कि बहुत सज्जन व्यक्ति होते हैं, अनजाने में उनसे भी कोई गलती हो जाती है, या वो वो भी कई बार ऐसे वार्तालाप कर जाते हैं जो अशोभनीय होते हैं। तो उसी तरह से बृहस्पति बेसिकली नैसर्गिक रूप से एक शुभ ग्रह है, लेकिन बृहस्पति की शुभता का भी ह्रास हो जाता है कई बार, और बृहस्पति उन शुभ फलों को देने में सक्षम नहीं हो पाता है। और ऐसे बृहस्पति प्रधान व्यक्ति दिखावा अधिक करते हैं, शोबाजी अधिक करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको मैं बताती हूँ कि कोई व्यक्ति है, मंदिर जा रहा है, लोटा लेकर जल चढ़ाने जा रहा है और उसको बाकायदा प्रसाद वगैरह चढ़ाना है और कोई भिक्षावृत्ति के लिए आता है, कोई भूखा व्यक्ति, तो उसको उससे मतलब नहीं होगा। उसको अपने नियम कायदे, अपने ये सब जो कार्य उसके कार्य हैं उसके दैनिक रूटीन के, वो उसको पूरे करने जरूरी होंगे। उस साधना में वो किसी प्रकार का विघ्न करना पसंद नहीं करेगा। और शनि प्रधान व्यक्ति ये कहते हैं, जो शनि के द्वारा आध्यात्मिकता के क्षेत्र में आते हैं, जिसको कि शनि को क्रूर, पाप ग्रह, न जाने क्या क्या कहा जाता है। यहाँ मैं आपको बता रही हूँ कि शनि प्रधान व्यक्ति कितने खरे सोने वाले होते हैं, उनकी सोच ही अलग होती है। वो ये कहते हैं कि आप मंदिर में जाकर चढ़ा रहे हो, दिखावा कर रहे हो, उसकी बजाय आप अपना ये कार्य करें कि आप गरीबों को भोजन कराएँ। हालाँकि ये एक अलग विषय है, इसको कोई क्रिटिसाइज ना किया जाए, क्योंकि यहाँ कोई मैं टकराहट पैदा करने की बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मंदिर हमारी बहुत ही आस्था का केंद्र है और स्वयं मैं बहुत ही पूजा पाठी और धार्मिक हूँ। लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ ग्रहों से रिलेटेड बात आपको बता रही हूँ, यहाँ कोई मेरी निजी मान्यता नहीं है। मैं आपको ये प्रेरित नहीं कर रही कि मंदिर ना जाए या बिल्कुल जाइए, क्योंकि मैं भी बहुत मूर्ति पूजक हूँ, मंदिर में जाकर पूजा करती हूँ और आध्यात्मिक साधना भी करती हूँ, दोनों ही श्रेणियों को लेकर मैं चलती हूँ। लेकिन यहाँ पर इसको आप इस रूप में प्लीज ग्रहण ना करें कि कहीं इसी बात का बतंगड़ ना बनाएं कि भाई मंदिर के कोई क्रिटिसाइज किया जा रहा है, ऐसा नहीं कहा जा रहा। यहाँ सिर्फ ग्रहों के जो बेसिक नेचर है और ग्रह, ग्रह, ग्रह किस तरह से व्यक्ति को आध्यात्मिकता का प्रभाव देते हैं, उसका नेचर देते हैं, यहाँ मैं सिर्फ ये बता रही हूँ आपको। तो बृहस्पति शुभ ग्रह होने के बाद भी कई बार व्यक्ति को नकारात्मक बना देता है और शनि नकारात्मक होने के बाद भी व्यक्ति को कितना सकारात्मक बना देता है। लेकिन इसकी आड़ में जो ये लोग खींचतान करते हैं, कई लोग जो मंदिरों में जल चढ़ाए जाने पर या दूध चढ़ा, शिव जी पर दूध चढ़ाए जाने पर जो टिप्पणियां करते हैं, उसके मैं भी सख्त खिलाफ हूं, क्योंकि ये पूरा हमारे जितने भी हिंदू धर्म है, इनमें जो जो भी प्रक्रियाएं हैं ईश्वर से संबंधित, सब साइंटिफिक हैं, सब किसी न किसी रूप में किसी न किसी विज्ञान को धारण किए हुए हैं, ये कोई ढकोसला नहीं है। और कोई भी व्यक्ति जब प्रतिक्रिया करे किसी भी धर्म के बारे में, स्पेशली शिव जी को जल चढ़ाना या शिव जी के मंदिर में दूध चढ़ाना, तो पहले वो शिव जी को समझे, उसके बाद ये बात बोले तो ज्यादा उत्तम होगा। लेकिन यहाँ मैं सिर्फ ग्रहों की बात कर रही हूँ और ग्रहों के आधार पर ही इसका विश्लेषण कर रही हूँ।
तो बृहस्पति प्रधान कई व्यक्ति जो होता है कई बार बहुत दिखावे वाला होता है और वो धर्म से ज्यादा धर्म का ढकोसला ज्यादा करता है। और जो शनि प्रधान व्यक्ति होता है वो व्यक्ति आध्यात्मिक साधना, रहस्यमय साधना की तरफ उन्मुख होता है और सभी को ये स-, से बताने का प्रयास करता है कि परम तत्व को किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि बाहरी दिखावे से कुछ नहीं होता है, भीतरी शुद्धि भी होनी चाहिए। अब कोई भगवान के मंदिर में जाकर पूजा कर रहा है, इसका मतलब हमेशा ये नहीं ले सकते हम कि वो भीतरी रूप से शुद्ध नहीं है, या जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया तो उसका भी ये तात्पर्य नहीं है कि जो जितने भी लोग मंदिर जाते हैं वो गरीबों के, के प्रति उपेक्षित व्यवहार रखते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मंदिर में जल और दूध चढ़ाने वाले लोग भी गरीबों के प्रति अच्छी भावना रखते हैं, ये कभी-कभी हो जाता है। कभी-कभी ऐसे लोग होते हैं और हजारों में कोई एकाध, लाखों में कोई एकाध व्यक्ति ऐसा होता है, लेकिन इसके लिए कुतर्की लोग हमेशा तैयार रहते हैं जो हमें हमारे धर्म के प्रति छेड़छाड़ करते हैं और उनको ये कहते हैं कि आप शिव जी पे जल मत चढ़ाओ, दूध मत चढ़ाओ। ये बिल्कुल एक अलग बात है। यहाँ सिर्फ ग्रह के हिसाब से मैं विश्लेषण कर रही हूँ, उस बात को आप समझने की कोशिश कीजिए कि बृहस्पति का जब माउंट बहुत ऊंचा हो जाए हथेली में तो व्यक्ति धर्म के क्षेत्र में बहुत ढकोसलेबाजी करता है, दिखावा ज्यादा करता है, उसको अपने पांडित्य पर बहुत ही अहंकार होता है, बहुत ही गर्व होता है। यही स्थिति कुंडली में यदि बृहस्पति उच्च का हो जाता है, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं ना बृहस्पति हमेशा शुभ होता है, मैं कहती हूँ जिनके उच्च का बृहस्पति होता है कुंडली में उनको धर्म का ज्ञान बहुत होगा, लेकिन अहंकार भी बहुत ज्यादा होता है। स्पेशली अगर कर्क लग्न है और उसमें क्योंकि बृहस्पति कर्क राशि में उच्च का होता है, कर्क लग्न में ही बृहस्पति बैठा है तो व्यक्ति को ज्ञान का दर्प तो होगा ही होगा, वो ज्ञानी भी बहुत होगा नो डाउट, उसके बाद अथाह ग्रंथ होंगे, खूब अध्ययन भी करेगा, लेकिन अपने ज्ञान को दर्प, ज्ञान का दर्प भी उसके अंदर होगा। और ज्ञान के साथ अगर दर्प जुड़ा हुआ हो तो ज्ञान ज्ञान नहीं रहता। ये चीज समझने की है कि वृक्षों में जितने लगते हैं फल तो वृक्ष उतने ही झुक जाते हैं। तो वही चीज है कि विनम्रता पहला गुण होता है किसी भी विद्वान व्यक्ति का। लेकिन ऐसे व्यक्ति जिनमें बहुत इस तरह के ग्रह काफी ऊंचे हो जाते हैं, कई बार चंद्रमा और बृहस्पति बैठकर बहुत अच्छे योग बना देते हैं लग्न में, लेकिन फिर भी उसको ज्ञान का दर्प और अहंकार तो होता ही है। वो अपने ज्ञान को की प्रशंसा की लालसा उसको जबरदस्त होती है, वो चाहता है कि उसके ज्ञान को लोग सराहें। लेकिन यही चीज यदि शनि बहुत पावरफुल होके बैठा है तो व्यक्ति किसी को भनक तक नहीं लगने देता कि वो इतनी जबरदस्त आध्यात्मिक साधनाएं कर रहा है। वो गोपनीय प्रवृत्ति उसके भीतर होती है, वो भीतरी साधनाएं करता है और दिखावा कम करता है। किसी को एहसास भी नहीं होता कि वो व्यक्ति कितना स्पिरिचुअल है, कितना उसके अंदर ग्रहों की या जो एक आध्यात्मिक या परम तत्व की शक्ति उसके भीतर समाहित है। तो इस प्रकार से शनि को नकारात्मक ग्रह ना समझा जाए और गुरु को बहुत ही शुभ ग्रह ना समझा जाए, क्योंकि हर कुंडली में सबके सब ग्रह शुभ हैं और सबके सब ग्रह ही अशुभ भी हैं।
ग्रह उच्च होने के बाद भी बुरा फल देते हैं, नीच होने के बाद भी अच्छा फल देते हैं। नीच हो, नीच का होने के बाद आप उनको नवमांश कुंडली में देखिए, लग्न कुंडली में यदि कोई ग्रह नीच का है, नवमांश में उच्च का हो गया है, तो फिर वो नीच का फल कहाँ देगा। इसी तरह से जो षोडश वर्ग है या जितने भी डिविजनल चार्ट्स हैं उसमें भी ग्रहों की पोजीशंस का अध्ययन कीजिए, तो वहां पर अगर बृहस्पति लग्न चार्ट में बहुत पावरफुल है लेकिन डिविजनल चार्ट्स में कहीं बहुत डाउन हो गया है, खराब हो गया है, तो वो फिर उस तरह के रिजल्ट उस जातक को नहीं मिलेंगे। इसी तरह से शनि यदि कुंडली में कहीं कमजोर है लेकिन डिविजनल चार्ट्स में जाके बहुत पावर में आ गया है, नवमांश में उच्च में चला गया है, तो नवमांश का भी फल मेन होता है, उस ग्रहों की स्थिति को भी समझना चाहिए। तो काफी ऊपरी तौर पर अध्ययन करके किसी भी ग्रह के बारे में कोई प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए। आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।